नमस्कार, मैं हूँ वंदना, सहायक आचार्य Hindi, government girls college Rajgarh Churu द्वारा चलाई जा रही ऑनलाइन क्लासेस में सभी का स्वागत है। छात्राओं, कल हम पढ़ रहे थे अदृश्य व्यक्ति की आत्महत्या, उसका कुछ अंश हमने देख लिया था। दस एकांकी में से निकाली हुई ये एकांकी अदृश्य व्यक्ति की आत्महत्या के लेखक हैं विपिन अग्रवाल। आज हम इसी एकांकी के आगे का भाग पढ़ने जा रहे हैं, तो चलिए देखें। धीरज मोती को इशारे से शांत करते हुए, सोचने की कोशिश करो, मेरे ख्याल में वह किधर से भी नहीं आया। मोती, अगर किधर से भी नहीं आया तो मेरे तमाचा किसने मारा? मोती और धीरज बात कर रहे हैं। मोती झूठ बोलता है। झूठ बोलने पर मोती को अदृश्य व्यक्ति तमाचा लगा देता है। उसके बाद में धीरज और मोती अदृश्य व्यक्ति की तलाश करते हैं कि वह किधर से आया। धीरज कहता है, जाहिर है किसी ने भी नहीं मारा। मोती, तो तमाचा लगा कैसे? धीरज, अगर कोई नहीं आया और किसी ने भी नहीं मारा तो तमाचा पूरी तरह से परिभाषित नहीं हुआ, इसलिए तमाचा नहीं लगा। मोती, लेकिन मेरे तमाचा लगा है। धीरज, अरे ऐसे तो लगने को लोगों को रोज़ तमाचे लगते हैं और उन्हें पता नहीं चलता, और तुम इतने पाप सजग हो कि तमाचा लगा भी नहीं। और मोती खड़े होते हुए, मैं कहता हूँ कि तमाचा लगा है, बैठता है। धीरज फिर मोती को शांत रहने का इशारा करते हुए, अच्छा भाई अगर लगा है तो क्या हुआ? मोती, क्या हुआ? धीरज, हाँ क्या हुआ? मोती, तुम्हारे लगता तो मालूम पड़ता। धीरज, खैर अब क्या करोगे? मोती, तुम जो करते। धीरज, मैं जो करता। मोती, हाँ जो तुम करते। धीरज, मैं जो करता वह तुम नहीं कर सकते। मोती, तुम क्या करते? धीरज कहता है, मैं क्या करता? मोती कहता है, हाँ तुम क्या करते? धीरज, मैं मैं अपना दूसरा गाल तमाचा खाने के लिए ऊपर कर देता। गर्दन उचकाकर गाल उठाकर बैठ जाता है, मानो तमाचा खाने के लिए तैयार हो। इस प्रकार से धीरज और मोती एकदम बेमतलब की बातें कर रहे हैं और बात को इसी प्रकार से व्यर्थ की बातें करते हुए आगे बातों को बढ़ा रहे हैं। मोती कहता है, आगे झुककर आश्चर्य से अच्छा, बाईं रेलिंग पार करके अदृश्य व्यक्ति फिर आ जाता है और धीरज के बगल में खड़ा हो जाता है। ऐसा क्यों करते हैं? धीरज उसी तरह गर्दन और गाल उठाते हुए, क्योंकि मैं उदार हूँ। उदार कहते ही अदृश्य व्यक्ति धीरज के चांटा लगाकर पुनः आराम से बाईं ओर वापस चला जाता है। धीरज गाल सहलाता है, मोती सीधा होकर बैठ जाता है।
अब धीरज के अदृश्य व्यक्ति इस तमाचा इसलिए लगाता है क्योंकि वह झूठ बोलता है कि मैं उदार हूँ। शाम गहरी हो जाती है, कुछ देर कुछ भी घटित नहीं होता। फिर पीछे के दरवाजे से मोती की पत्नी राधा बारजे में आ जाती है, आकर बारजे की बत्ती जला देती है, बुदबुदाती है, तुम लोग तो बातों में इतने लग जाते हो कि होश ही नहीं रहता, अंधेरा हो गया है। फिर रेलिंग के पास सामने एक और खड़े होकर ठोड़ी पर हाथ टिकाकर नीचे देखने लगती है। कुछ देर के लिए सब चुप जड़ित से रहते हैं। पूरा दृश्य एक तस्वीर सा लगता है। सहसा राधा की भंगिमा में हरकत होती है। वह मुस्कुराकर नीचे किसी को नमस्कार करती है। आओ भगत के स्वर में कहती है, आओ सीता आओ। फिर अपनी साड़ी का पल्ला ठीक करके सीढ़ी वाले दरवाजे के पास खड़ी हो जाती है। उसके ढंग में एक विशेष प्रकार की अनावश्यक उत्सुकता है, जो मोती और धीरज की स्थिरता के बिल्कुल विपरीत है और इसलिए पूरा दृश्य अवास्तविक सा लगता है। सीता उसके पति राम साथ साथ प्रवेश करते हैं। राधा सीता को हाथ पकड़कर दूसरी ओर ले जाती है। धीमे स्वर में जल्दी जल्दी दोनों आपस में बात करने लग जाती है, जैसे बहुत दिनों के बाद मिली हूँ। कभी कभी दबी हंसी की आवाज़ आती है। इसी बीच राम सीढ़ी वाले दरवाजे से गिनकर दो कदम आगे तीन कदम दाहिने रखते हैं। लंगड़ी कुर्सी के पास पहुंचकर उस पर बैठे मोती को हाथ पकड़कर उठा देते हैं और खुद बैठकर उसका लंगड़ापन महसूस करते हैं। फिर उठकर मोती को कंधा दबाकर उस पर बैठा देते हैं और खुद दो कदम आगे बढ़कर दरवाजे में छेद ढूंढते हैं। उसके मिलते ही घूमकर हाथ फैलाकर मुस्कुराते हुए आगे मोती की ओर बढ़ते हैं। राम, कहो भाई क्या हाल चाल है? मोती उठकर मिलते हुए, ठीक है, अपने कहो, आओ बैठो। राम महिलाओं की ओर इशारा करते हुए, और यह लोग? मोती, अरे वह लोग भी बैठ जाएंगे। राधा कमरे में जाकर दो बुने हुए स्टूल ले आती है। राधा धीरज और मोती के बीच बैठती है और सीता धीरज और राम के बीच बैठ जाती है। राधा मोती से, सबका परिचय तो करा दीजिए। मोती, हाँ हाँ, धीरज की ओर इशारा करके, आप श्रीधर हैं, यहाँ कॉलेज में दर्शन के प्राध्यापक और इस सिद्धांत के रचयिता कि आदमी की बनावट ऐसी है कि एक समय में या वह काम कर सकता है या सोच सकता है। राम की ओर इशारा करके, आप हैं श्री राम, लेखक और अंग्रेजी हटाने और हिंदी रखने की समिति के अध्यक्ष। इतनी कम उम्र में सीता की ओर इशारा करके, और आप हैं श्रीमती राम, हम लोगों के बीच में सीता जी। सब नमस्कार निभाते जाते हैं। धीरज राम से, अच्छा आप लेखक हैं, आपने कितनी किताबें लिखी हैं? राधा सीता से, तुम्हारे कितने बच्चे हैं? राम धीरज से, दो।
सीता राधा से तीन, धीरज राम से कविताएँ या उपन्यास। राधा पूछती है सीता से, लड़के या लड़कियाँ? रा, राम कहता है धीरज से एक कविता संग्रह है, एक उपन्यास। सीता राधा से कहती है एक लड़का दो लड़कियाँ। धीरज तारीफ़ की मुद्रा में सिंहावलोकन करते हुए, बहुत खूब, दोनों लिख लेते हैं आप। राधा चारों तरफ़ देख प्रसन्न होने की कोशिश करते हुए राधा से, बड़ी भाग्यवान हो तुम। धीरज राम से, क्या नाम है किताबों के? राधा सीता से पूछती है, क्या नाम है बच्चे के? राम धीरज से, कविता संग्रह का मुन्नी और उपन्यास का लला। सीता राधा से कहती है, लड़के का पथिक और लड़कियों का भूली और भटकी। धीरज प्रभावित हो चारों तरफ़ देखकर, कितने पारिवारिक नाम है। आगे झुककर, मैंने सुना है भाई साहित्य का विशेषज्ञ तो हूँ नहीं कि नई कविता परिवार के निकट आ गई है। राधा चारों तरफ़ देखती है, बड़े साहित्यिक नाम है। आजकल परिवार साहित्य के बहुत निकट आ गए हैं, घर घर पत्रिकाएँ पढ़ी जाती। मोती कुर्सी पर बैठने का ढंग बदलते हुए, बातचीत में भाग लेने का प्रयत्न करते हुए, अगर परिवार साहित्य के निकट आ गया है और साहित्य परिवार के निकट, तो कुछ दिनों में परिवार साहित्य कहलाने लगेगा और साहित्य परिवार। अपने किए मजाक पर हंसता है और कोई साथ नहीं देता, वह अपनी हँसी बटोर लेता है। धीरज राम सिंह, अच्छा तो आप कवि हैं, उपन्यासकार हैं, साथ में अंग्रेजी हटाओ और हिंदी रखो का भी कार्य कर रहे हैं, कैसे इतना सब कर लेते हैं आप? राधा सीता से, तुम पत्नी हो, गृहिणी भी हो, साथ में तीन बच्चों को भी रखती हो, कैसे इतना सब कर लेती हो? राम सीता एक साथ सब हो जाता है, दोनों एक एक साथ ही जवाब देते हैं कि सब हो जाता है। धीरज राम से, अंग्रेजी हटाओ हिंदी रखने के बारे में अपने शुभ विचार किस अखबार में व्यक्त कर रहे हो? राधा सीता से, तुम अपने बच्चों को पढ़ने के लिए कहाँ भेज रही हो? राम धीरज से कहता है, अंग्रेजी हटाने के बारे में स्टेट्समैन में और हिंदी रखने के बारे में नवभारत में। सीता राधा से कहती है, लड़के को सेंट एंथोनी में और लड़कियों को सेंट मैरी में। धीरज हिंदी में हित में बहुत बड़े बड़े अखबारों में आपको लिखना पड़ता है। राधा, बच्चों के हित में बहुत ऊँचे ऊँचे स्कूलों में तुम्हें उन्हें भेजना पड़ता है। अदृश्य व्यक्ति बाईं ओर बारजे पर आकर इन लोगों के बीच में खड़ा हो जाता है। राम, क्या करें, देश के भविष्य का सवाल हमारे सामने है। सीता, क्या करें, बच्चों के भविष्य का सवाल हमारे सामने है। इस प्रकार से राम है वो अंग्रेजी को हटाकर हिंदी को रखना चाहता है, लेकिन साथ ही अपने बच्चों को अंग्रेजी मीडियम विद्यालय में उन्होंने उसने प्रवेश दिला रखा है।
राम देश कहकर रुकते हैं, सीता बच्चों कह लेती है, तब दोनों एक साथ वाक्य पूरा करते हैं। कि भविष्य का सवाल हमारे सामने है। अंतिम शब्दों के निकलते निकलते अदृश्य व्यक्ति राम और सीता के चाटा लगाकर फिर आराम से खड़ा हो जाता है, क्योंकि सीता और राम दोनों के विचार बिल्कुल विरोधाभासपूर्ण है और वो बिल्कुल झूठ बोलते हैं, इसलिए अदृश्य व्यक्ति उनके गाल पर तमाचा लगा देता है। मोती हंसकर चाटे वाला फिर आ गया। सीताराम उठकर खड़े होते हुए गाल सहलाते हुए एक साथ, यह क्या बदतमीजी है? राधा उठकर खड़े होते हुए मोती से, हंस क्या रहे हो? हमारे घर में मेहमान का कोई नहीं मार सकता, हमारी भी अपनी आन है, मेरे नाना। अदृश्य व्यक्ति राधा के एक चाटा लगा देता है, यानी राधा भी झूठ बोलती है तो राधा के भी एक अदृश्य व्यक्ति द्वारा चाटा लगा दिया जाता है। धीरज उठकर, अगर जरूरत हुई तो हमारे विचारों, अपने विचारों को त्याग करके कर्म की अग्नि में मैं भी कूद सकता हूँ। अदृश्य व्यक्ति धीरज के चपत लगाता है, क्योंकि धीरज फिर से झूठ बोलता है। राम सीढ़ियों की तरफ़ जाते हुए, अब मर्यादा कहीं नहीं रह गई है, मैं कोई ऐसा वैसा पुरुष नहीं हूँ। दरवाजे के पास मुड़कर, मैं राम हूँ। अदृश्य व्यक्ति राम के बढ़कर चांटा लगा देता है। अदृश्य व्यक्ति हर चांटा लगाने वाले का काम सहज रूप से ठीक समय से करता है, क्योंकि राम है वो फिर से एक बार राम की के सदृश अपने आप को बताता है। सीता राम सीढ़ियों पर उतर जाते हैं, उनके पीछे जाते हुए, मैं भी कोई ऐसी वैसी स्त्री नहीं हूँ, मुड़कर मैं भी सीता हूँ। अदृश्य व्यक्ति सीता के चाटा लगाता है, सीता सीढ़ियों पर उतर जाती है। राधा धीरज इस बीच अपने स्थान पर दौड़ने की सारी प्रतिक्रियाएँ करने लगता है। राधा कमरे की ओर बढ़ते हुए, मैं इस घर में पल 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 भर भी नहीं रह सकूँगी। मुड़कर मोती से, और याद रखो मैं मैं भी राधा हूँ राधा। अदृश्य व्यक्ति राधा के चांटा लगाता है, राधा कमरे में चली जाती है। धीरज अदृश्य व्यक्ति सीढ़ी वाले दरवाजे पर आ जाता है। धीरज तेज दौड़ने की क्रिया जारी रखते हुए धीरे धीरे सीढ़ियों की ओर बढ़ते हुए, मैं भी हर मुसीबत का सामना करने वाला धीरज हूँ। अंतिम शब्दों पर गर्दन आगे करके अपना मुँह अदृश्य व्यक्ति के बिल्कुल पास कर देता है। अदृश्य व्यक्ति उसके चांटा लगा देता है। धीरज सीढ़ियों पर उतर जाता है। इस प्रकार से धीरज फिर से एक झूठ बोलता है कि मैं धीरज धैर्य रखने वाला हूँ, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अदृश्य व्यक्ति मोती के पास आकर खड़ा हो जाता है। मोती उठकर मुँह खोलकर मैं कहता है और इसके पहले कि कुछ आगे कहे, अदृश्य व्यक्ति उसके चाटा लगा देता है। चाटा लगते ही वह कुर्सी पर गिर सा पड़ता है। अदृश्य व्यक्ति सामने रेलिंग के पास आकर खड़ा हो जाता है। कुछ देर शांति रहती है। सब मूर्तिवत और अवास्तविक लगने लगता है। एक कुत्ते के बोलने की आवाज़ आती है, जिससे लगने लगता है कि काफ़ी रात हो गई है। फिर एक रेडियो के बजने की आवाज़ आती है। एक गाने की आखिरी पंक्तियाँ, यह देश हमारा है। फिर प्रेषक की आवाज़, यह आकाशवाणी है। रात के दस बजा चाहते हैं। अंत में मौसम का हाल सुनिए। कल सुबह होने तक आशा की जाती है कि उत्तरी पूर्वी सीमा पर प्रधानमंत्री पहुँचेंगे और गरज के साथ कहेंगे कि सारे देश का सवाल उनके सामने है।
अंतिम शब्दों पर अदृश्य व्यक्ति अपने चांटा लगाता है। इसके साथ आज का कार्यक्रम समाप्त होता है। जय हिंद। अदृश्य व्यक्ति वही निर्जीव होकर लेट जाता है। दस के घंटे बजते हैं, पर्दा गिरता है। इस प्रकार से जब उसे अदृश्य व्यक्ति को।